हाई फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू मैं चैनल डिश्टल पड़ाई आज हाग टूबर 29 और डिसकेस करने जा रहे हैं टूबर 29 के बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कुरेंट अफेर्स तो चलिए वीडियो को शुरूर करते हैं इन विच कंट्री इस दा नो मास्क नो सर्विस पॉलिसी लॉंच्ट ओप्शन सार नैपाल इंडिया बांगलादेश नो नौ अफदीश तो इसका अंसार है ओप्शन सी बांगलादेश दोस्तो बांगलादेश ने लॉंच्ट किया है नो मास्क नो सर्विस पॉलिसी अगर आप महाँ पे मास्क नहीं पहनेंगे तो आपको कोई सर्विस प्रवाइट नहीं की जाएगी गौवर्मेंट की तरफ से पांगलादेश की प्राइम मिनिश्टर का कहना में शेक हसीना इसका अंसर है ओप्शन बी वर्ल बैंक दोस्तो बहरत का पहला सेंड यू पार्क ओपन होने जा रहा है गोवा में और उसके लिए वर्ल मैंक ने तीन करोड रुपे सेंशन करें हैं विच कंट्री पुटान्स हाइड्रो पावर प्रजेक्ट बोन दा प्रिटिस्ट इंजिनियर्स अवर्ड ओप्शन सार नैपाल इंडिया यू से नौन ओफ दीस तो इसका अंसर है भारत यानि इंडिया दोस्तो बहारत की कंपनी ने जीत लिया है यह अवर्ड बुटान मे जिसको रिप्रेजेंट किया था चूकेस टॉप इंजिनियर्निंग बोडी ने विच नेशन टार्गेट टु अचीव जीरो कारवन अमिशन बाइट टॉन्टी फिफ्टी ऑप्शन सार चाइना जबैन इंडिया यू से इसका अंसर है ऑप्शन भी जापान दोस्तो जापा जापान के ने पर्धान मिंतरी जिनका नाम है याशीदे सूगा उन्होंने बोला है कि जापान दोजार पचास तक जीरो अमिशन वाला कारवन अमिशन वाला गयर देश बन जाएगा जो की बिलकुल भी यूज नहीं करेंगे ग्रीन हाउस गैसीज दोजार पचास तक पल सैमसंग इसका अंसर है ओप्शन दी सैमसंग दोस्तो सैमसंग कहां की कंपनी है साउथ कोरिया की और उसको मिला है वर्ल्ड का बेस्ट इंप्लॉयर ऑब दी अवर्ड किस ने दिया है वर्ल्स बेस्ट इंप्लॉयर ऑब दी अवर्ड किस ने दिया है वर्ल्स बेस्ट इ When is the international coffee day celebrated? Options are 1 October, 2 October, 3 October, none of these. तो इसका अंसर है, option A, 1 October को मनाया जाता है विश्व काफी दिवस. When is the national girl child day observed every year? Options are 16 January, 11 October, 24 January, 26 February, यह मनाया जाता है 24 January को, हर सार मनाया जाता है राष्टिय बाली का दिवस. तो जीता है इसको लुइस हेल्मिल्टन ने. दोस्तों यह हैं Lewis Hamilton जिसने जीता है Merceries Great Britain Portuguese Grand Prix Award. Which country is to remain in grey list of FATF till February 2021? Options are Iraq, China, Pakistan 99 तो इसका अंसर है option C, Pakistan. दोस्तों पाकिस्तान फिर से grey list में आ गया है यानि grey list में रहेगा FATF की कब तक रहेगा? 2021 तक, February 2021 तक वैसे तो इनको होना चाहिए black list में बट अभी है यह grey list में. With which IIT did TCS jointly developed novel industries 4.0 technologies? Options are IIT, Guwahati, IIT, Kharagpur, IIT Delhi, non-urbis तो इसका अंसर है option B, IIT, Kharagpur. दोस्तों, IIT Kharagpur और TCS यानि Tata Consulting Service ने मिलके एक program launch किया है जिसमें वो industries के बारे में, industries की 4.0 technologies में काम करेंगे. तो इससे के साथ समाव करता है आज का session उमी देहाब को प्रसंद आया होगा. देखा दोस्तों हमने बहुत ही कम टाइम में बहुत सारे questions पढ़ ली हैं जो कि exam में आने वाले हैं. ऐसे ही questions को पढ़ने के लिए आप हमारे page को follow कीजिए और हमारे चैनल को subscribe किये और like कीजिए. पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद.